दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि यहाँ पर एक अनमैरिड कपल्स का क्या-क्या लीगल राइट्स है, क्योंकि कई बार आपको देखने को सुनने को मिलता होगा कि यहाँ पर कपल्स को पुलिस परेशान करती है, यहाँ पर उनके साथ मिसबिहेव करती है और कई बार तो उन्हें पकड़ के थाने ले जाती है। तो क्या सवाल उठता है कि पुलिस ऐसा कर सकती है, और अगर ऐसा करती है तो क्या सही करती है, क्या यह कानून के दायरे में आता है? तो यहाँ पर अगर कोई भी बालिग हो चुका हो तो फिर यहाँ पर उसका यह लीगल राइट्स है, यहाँ पर हमारा संविधान उसे इजाज़त देता है कि वह यहाँ पर कहीं भी आ सकता है, जा सकता है, पब्लिक प्लेस पर बैठ सकता है। केवल इसके लिए यहाँ पर पुलिस उसे परेशान नहीं कर सकती है। हाँ, यहाँ पर पुलिस के पास यहाँ राइट्स है कि वह किसी से पूछताछ कर सकती है, लेकिन यहाँ पर पूछताछ के नाम पर आपको मेंटल रूप से टॉर्चर नहीं कर सकती है, आपको धमका नहीं सकती है, आपको परेशान नहीं कर सकती है। अगर ऐसा करती है तो यह कानून के खिलाफ है। तो यहाँ पर पुलिस के पास यहाँ राइट्स नहीं है कि आपको हम पब्लिक प्लेस पर बैठने से रोके। हाँ, यहाँ पर अगर कोई अश्लील हरकत करता है तो यहाँ पर यह दंडनीय अपराध है, लेकिन हर कपल्स का यहाँ राइट्स है कि वह पब्लिक प्लेस पर बैठ सकता है, वह कहीं भी रह सकता है। यहाँ तक कि आप किसी होटल में भी जाकर एक ही कमरे में रह सकते हैं। यहाँ पर जो होटल प्रबंधक है आपको रूम देने से मना नहीं कर सकता है, और अगर वे ऐसा करते हैं तो यह गलत है। यहाँ पर कई बार होटल वाले इसलिए डर जाते हैं कि उन्हें डर होता है कि अगर कल को कोई क्राइम हो गया, फिर पुलिस इन्वेस्टिगेशन होने लगा तो वे फंस जाएंगे। लेकिन यहाँ पर हमारा कानून ऐसा इजाज़त देता है कि अगर कोई अनमैरिड कपल से फिर भी वह किसी होटल में एक रूम में रह सकता है, और यहाँ पर कोई भी अनमैरिड कपल कहीं भी आ सकता है, जा सकता है। तो यहाँ पर अगर आप अनमैरिड कपल्स हैं और यहाँ पर अगर पुलिस आपको परेशान करती है तो फिर आप यहाँ पर उनके वरीय अधिकारी से रिटर्न में कंप्लेन ज़रूर करें। आप ज़िले के एसपी को रिटर्न में कंप्लेन कर सकते हैं, और अगर वे भी कुछ नहीं करते हैं तो फिर आप यहाँ पर वकील के माध्यम से सीआरपीसी के सेक्शन एक सौ छप्पन सब सेक्शन तीन में सीधे उस दोषी पुलिसकर्मी के ऊपर केस दर्ज करवा सकते हैं, या फिर कई स्टेट में पुलिस कंप्लेन अथॉरिटी होता है, आप वहाँ पर भी कंप्लेन कर सकते हैं। और यहाँ पर कोई अनमैरिड कपल्स रूम रेंट पर भी लेकर एक साथ रह सकता है। यहाँ पर कानून उन्हें पूरी तरह से इजाज़त देता है, लेकिन अगर कोई परेशान करता है, उन्हें टॉर्चर करता है, उनके ऊपर ताना कसता है, तो फिर यहाँ पर यह कानून के खिलाफ है। आपको उनकी शिकायत पुलिस में ज़रूर करनी चाहिए, और अगर पुलिस नहीं सुने तो आप ज़िले के एसपी से कंप्लेन करें, और अगर एसपी साहब भी कुछ नहीं करते हैं तो फिर आप वकील के माध्यम से सीधे कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, मन में कोई भी सवाल है तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही यूज़र नेम है Pritesh one five eight four. आप हमें वहाँ फॉलो करें, मैसेज करें, और अगर फ़ोन से बात करना है तो इंस्टाग्राम पर ही मैसेज करके अपॉइंटमेंट ले लें। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।